हम कैसे पता लगा सकते हैं कि दिया गया एसिड या बेस कितना तेज है हम पहले से जानते हैं उदासीन वेलियन का pH साथ होता है और साथ से कम pH होना यानि अमलिये और साथ से ज्यादा pH होना यानि क्षारिये यानि आम तोर पर हम pH स्केल की मदद से शोन यानि बहुत अमलिये से 14 यानि बहुत क्षारिये तक का pH माप सकते हैं pH को एक ऐसी संख्या समझना चाहिए जो वेलियन की अमलिये या क्षारिये प्रवर्ती बताती हो वास्तम में pH किसी वेलियन में हाइड्रोजन या हइड्रोनियम आएन की संद्रता का माप बताता है हाइड्रोनियम आएन की संद्रता जितनी ज्यादा होकी वेलियन की pH मात्रा उतनी कम उदासीन विलियन का pH साथ होता है pH स्केल पर साथ से कम संख्याने पर वो विलियन अमलिये होगा और जब pH की मात्रा साथ से 14 तक बढ़ेगी तो उसका मतलब होगा विलियन में OH आयन की सांदरता बढ़ना यानि उसमें हाइड्रोकसाइड आयन की सांदरता बढ़ जाएगी और यही बढ़त उस क्षार की ताकत होगी तो अब हम कह सकते हैं कि एसिट्स और बेसिस की ताकत उनमें उत्पन H प्लस आयन्स और OH माइनस आयन्स की संख्या पर नर्भर करती है जो अमल ज्यादा H प्लस आयन्स मुक्त करते हैं उनको सबसे ताकतवर अमल यानि स्ट्रॉंग एसिट्स माना जाता है और जो अमल कम H प्लस आयन्स मुक्त करते हैं उनको कमजोर अमल या वीक एसिट्स कहते हैं तो कमजोर या ताकतवर खशारों का क्या जोगशार ज्यादा OH- ions मुक्त करते हैं, वो strong basis होते हैं, जबकि जोगशार कम OH- ions मुक्त करते हैं, उनको weak basis कहा जाता है pH का माप कैसे पता करते हैं, किसी विलियन के pH मापने का सूत्र है, minus log, concentration of hydronium ion, यानि hydronium ion की सांदरता का minus log, या log concentration to the power minus 1, जो हुआ log under bracket 1 by hydronium ion की सांदरता, यानि अगर ये सांदरता ज्यादा हुई, तो pH कम होगा, यानि pH मात्रा कम होगी, और 7 से कम होने पर विलियन अमलिये होगा यदि सांदर्ता कम हुई तो लॉक कमांद ज्यादा आएगा यानि pH की मात्रा ज्यादा होगी इसलिए एक्षार ये विलियनों का pH ज्यादा होता है यानि साथ से अधिक आईए आज उसी खा उसे फिर दोहरा लें किसी अमल या क्षार की मताकत pH स्केल के इस्थिमाल से जाची जा सकती है जिसमें शूनी से 14 धक्के मान होते हैं ये स्केल विलियन में हाइड्रोजन आयन की सादर्ता का माब बताता है किसी उदासीन विलियन का pH सठीक साथ होता है अम्लिये विलियनों का pH साथ से कम होता है क्षारिये विलियन का pH साथ से ज्यादा होता है pH हमारी रोजमर्रा की जिन्दगी के लिए भी जरूरी है इसके बारे में हम अगले पाठ में जानेंगे